बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन गिरामी, एक Farsi की कहानी मैं पढ़ रहा था तो सोचा क्यों ना ये कहानी आपके साथ भी शेयर की जाए। साथ काफ़ी दिन हो गए थे आपसे बातचीत नहीं हुई थी, तो कहानियों का सिलसिला भी शुरू किया था, लेकिन कोई ना कोई काम बीच में पड़ जाता है जिसकी वजह से ये वक्फ़ा आ जाता है। तो कहानी का उन्वान है तशवीक। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं तशवीक। तशवीक का मतलब है हौसला अफजाई। थोड़ा सा बैकग्राउंड बताता हूँ कहानी की। कहानी की बैकग्राउंड ये है कि हमें अक्सर हमारी ज़िंदगी में आपने ये चीज़ फ़ेस की होगी, देखी होगी कि अगर आप कोई सा भी काम करना लगते हैं, शुरू करना चाहते हैं, तो आपके अपने, चाहे वो आपके दोस्त हों, आपके रिश्तेदार हों या करीबी, वो आपको ये कहते हैं कि तुम ये काम नहीं कर सकते, तुम्हारे लिए काम करना बहुत मुश्किल है। तो आप उनकी बातों पर कान लगा के आपका उन पर अमल करके आप अपना काम करना छोड़ देते हैं। और इस कहानी में हम ये सीखेंगे कि हमें किसी की किसी बात की परवाह नहीं करनी चाहिए, हमें अपने पर यकीन रखना चाहिए, नंबर एक। नंबर दो ये कि जो ये काम करते हैं उनको चाहिए कि वो हमेशा ऐसा शख्स जो मुसीबत में हो, किसी मुश्किल में हो, तो बजाय इसके कि उसकी हौसला शिकनी करें, उसकी हौसला अफजाई करें, उसको तशवीक करें, उसको कहें कि तुम ये काम कर सकते हो, ये काम नामुमकिन नहीं है। तो आइए चलते हैं, देर किए बगैर देखते हैं कहानी में क्या बयान हुआ है। स्क्रीन पे देख सकते हैं लिखा है चंद क़ुरबागे अज़ जंगली अबूर मी करदंद। कुर्बागे कहते हैं मेंढक को। कुछ मेंढक अज़ जंगली अबूर मी करदंद एक जंगल से गुजर रहे थे कि नागहान दो ता अज़ आनहा बे दाखिल गुदाली उफ्तादन, गुदाली अमीक उफ्तादन। कि नागहान के अचानक उनमें से दो एक गहरे गड़े में गिर गए। गुदाल कहते हैं गड़े को, अमीक गहरा, गहरे गड़े में उफ्तादन गिर गए। बाकी कुर्बागे दर किनारे गुदाल जम शुदंद। जो बाकी मेंढक थे, जो एक ग्रुप की शक्ल में जा रहे थे ना, तो जो बाकी मेंढक थे वो उस गड़े के करीब इकट्ठे हो गए, जमा हो गए। व वक्ती दीदंद के गुदाल चक़दर अमीक अस्त, जब उन्होंने देखा कि ये गड़ा चक़दर अमीक अस्त कि कितना गहरा है, बे दो कुर्बागे दीगर गुफ्तन के राह चारे बराए खरूज चाले नीस्त। तो उन्होंने कहा कि इन दो जो मेंढक थे जो नीचे अंदर गिर गए थे गड़े में, उनको कहा कि अब तो इस गड़े से निकलने का कोई भी रास्ता नहीं है, कोई भी तरीका नहीं है। चारे यानी तरीका नहीं है, चाले कहते हैं उसी को, गुदाल यानी इस गड़े में से निकलने का कोई तरीका नहीं है। वह शुमा बेज़ूदी ख़ाहिद मुर्द, कि तुम बहुत जल्द मर जाओगे। देखा ना, आपकी ज़िंदगी में भी बहुत सारे ऐसे दोस्त होंगे कि करीबी होंगे जो आपको आपकी तशवीक करने के बजाय आपको हौसला अफजाई करने का हौसला शिकनी करेंगे कि तुम तो ये काम कर ही नहीं सकते।
तो यहाँ पे भी बाकी मेंढकों ने उनको कहा कि तुम दोनों जल्दी मर जाओगे। दो कुर्बागे हरफा रा नाशनीदे गिरफ्तन, जो दो कुर्बागे थे उन्होंने उनकी बातों को सुनी अनसुनी कर दी, यानी कि उन पर अमल नहीं किया। व बा तमाम तवान कुशीदन ता अज़ गोदाल बेरून बपरंद, और उन्होंने पूरी जान लगा दी, पूरी जान लगा के कोशिश करने लगे कि वो इस गड़े से बाहर आ जाएं। परिदन होता है उड़ना, बेपरंद नहीं उड़ के बाहर आ जाएं, यानी कि फौरी तौर पर बाहर आ जाएं। अम्मा क़ुरबाग़े दीगर मुदाम मी गुफ्तंद, लेकिन बाकी जो मेंढक थे मुदाम मी गुफ्तंद, मुदाम यानी लगातार मुसलसल कह रहे थे कि दस्त अज़ तलाश बरदारंद चून नमीतवानंद अज़ गोदाल ख़ारिज शवंद, कि उन्हें चाहिए कि वो कोशिश करना छोड़ दें बाहर आने की, क्योंकि वो गुदाल से यानी उससे बाहर नहीं आ सकते, उनके लिए बहुत मुश्किल है। बिलाखिर यकी अज़ दो क़ुरबाग़े क़ुरबाग़े तस्लीम गुफ्ते های दीगर क़ुरबाग़े शुद। आखिरकार इन दो मेंढकों में से एक मेंढक उनकी जो वो बार बार कह रहे थे उसको मान लिया, उनके कहने को मान लिया कि वो गड़े में से बाहर नहीं आ सकता। वह दस्त अज़ तलाश बरदाश्त, और उसने कोशिश करना छोड़ दी। दस्त अज़ तलाश बरदाश्तन यानी दस्त बरदाश्तन यानी छोड़ देना, दस्त अज़ तलाश बरदाश्तन उसने मेहनत करना, कोशिश करना बाहर आने के लिए छोड़ दी। व सर अंजाम बे दाखिल गुदाल फर्त शुद व मुर्द, और आखिरकार वो गड़े में गिर गया, व मुर्द और मर गया। क़ुरबाग़े दीगर अम्मा बा तमाम तवान बराए बेरून आमदन अज़ गुदाल तलाश मिकर्द, लेकिन दूसरा मेंढक पूरी जान के साथ बराए बेरून आमदन अज़ गुदाल तलाश मिकर्द, गड़े से बाहर आने के लिए कोशिश कर रहा था। ठीक है। हरचे बक़िये क़ुरबाग़े फरियाद मिज़दंद, जितने भी बाकी मेंढक जोर लगा रहे थे, शोर शराबा कर रहे थे कि तलाश बीश्तर फ़ायदे नदारद, कि बीश्तर यानी कि इससे ज़्यादा तलाश कोशिश करना कोई फ़ायदा नहीं है, तुम्हें नहीं देगा, तुम बिलाखिर मर जाओगे, तुम क्यों इतनी कोशिश कर रहे हो। ओ मुसम्मम तर मिशुद, वो और ज़्यादा कोशिश कर रहा था, और ज़्यादा पुख्ता कोशिश कर रहा था। था इन के बिलाखिर अज़ गुदाल ख़ारिज शुद, यहाँ तक कि वो उस गड़े से बाहर निकल आया। वक्ती बीरून आमद बाकी क़ुरबाग़े अज़श पुरसीदंद, जब वो बाहर आ गया तो बाकी मेंढकों ने उससे पूछा, मगर तो हरफ़ मारा नहीं शनीदी, कि क्या तुम हमारी आवाज़, हमारी बातों को, हमारी चीखो पुकार को नहीं सुन रहे थे?
मालूम शुद के क़ुरबाग़े नाशनवास्त। तो जब उनको ये पता लगा कि ये कुर्बागे तो हमारी बात ही नहीं सुन रहा, ये तो बहरा है, नाशनवा बहरा है। दर वाक़े ऊ तमाम मुद्दत फ़िक्र मिकर्दे कि दिगरान ऊ रा दारन तशवीक मिकुनंद। तो दरवाक़े असल में हकीकत क्या थी कि वो तमाम इस अरसे में जब वो गड्ढे में गिरा हुआ था तो वो ये सोच रहा था कि ऊपर से जो ये चीखो पुकार कर रहे हैं वो दरअसल उसको उसकी हौसला अफजाई कर रहे हैं, उसको ये कह रहे हैं कि तुम इस गड्ढे से बाहर निकल सकते हो। तो इसी वजह से वो कोशिश करता रहा और वो बाहर निकल आया। तो बड़ी खूबसूरत कहानी है, सोचा आपके साथ शेयर करूं कि बाज़ औक़ात अगर आपका कोई दोस्त डिप्रेशन में है, वो कोशिश करना उसने छोड़ दी है, तो बजाय इसके कि आप उसको मज़ीद डिग्रेड करें, आपको चाहिए कि आप उसकी हौसला अफजाई करें, उसको कहें कि तुम निकल सकते हो, तुम कर सकते हो। और जो दूसरा है उसको भी चाहिए कि हर एक चीज़ को, हर लोगों की बातों को बजाय इसके कि दिल पे ले और काम करना, मेहनत करना छोड़ दे, पॉजिटिव रह के अपना काम जारी रखे। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उसकी मदद करेगा। तो ये कहानी थी आपके साथ शेयर की है। इंशाअल्लाह अगर और कहानी कोई इस तरह की हुई तो अक्सर फिर मज़ीद कहानी लेकर हाज़िर होगा। शुक्रिया।